मैदान जाकर cricket मैच देखने का मजा ही कुछ और होता है। ऊपर से जब मुकाबला वर्ल्ड कप का फाइनल हो, जिसमें भारतीय टीम तीसरी बार ट्रॉफी उठाने के करीब हो, तो स्टेडियम की एक एक सीट के लिए मारामारी तय है। 19 नवंबर यानी कि इस कमिंग संडे को अहमदाबाद स्थित दुनिया का सबसे बड़ा stadium Narendra Modi stadium world cup के फाइनल को होस्ट करने के लिए पूरी तरह से तैयार है। हिंदुस्तान समेत दुनिया के हर कोने से फैंस मैच देखने अहमदाबाद पहुंचने वाले हैं। इस महामुकाबले के लिए गुजरात का सबसे बड़ा शहर पूरी तरह से तैयार है। मगर इस बीच मैच टिकट और होटल के दाम लगातार आसमान छू रहे हैं। फ्लाइट की टिकट तो खैर फेस्टिव सीजन के चलते पहले ही तीन से चार गुना ज्यादा कीमत में बिक रही है। तो क्या कुछ प्राइस चल रहा है और अगर आप मैच देखने के लिए गुजरात जाने वाले हैं तो आपको कितना महंगा पड़ेगा, चलिए इस वीडियो में जानते हैं। महीनों पहले ही मेंस World Cup 2023 के शेड्यूल की जैसे अनाउंसमेंट हुई थी तो तुरंत बाद ही cricket फैंस ने आनन फानन में अहमदाबाद के लिए अपने ट्रैवल को बुक कर लिया था। भारत के फाइनल में पहुंचने से पहले ही होटल के रूम का किराया चौबीस हजार रुपए हो चुका था, जो अब पर नाइट फाइनल से पहले यानी कि 19 नवंबर से पहले सवा दो लाख रुपए तक पहुंच चुका है। अब फाइनल से चंद दिन पहले बहुत ही सामान्य होटल के कमरे की कीमत दस हजार रुपए तक हो सकती है। इसके अलावा अगर आपका मन है कि आप किसी फोर स्टार या फिर फाइव स्टार प्रॉपर्टी में रुके तो उस होटल के कमरे का जो किराया है वो एक लाख रुपए के आसपास चल रहा है। Booking dot com, make my trip और agoda जैसे ट्रैवल प्लेटफॉर्म्स ने भारत पाकिस्तान मुकाबले से पहले भी स्पेशल पैकेज डिजाइन किए थे और ऐसे ही फाइनल से पहले भी booking dot com, make my trip और agoda ने कुछ स्पेशल पैकेजेस डिजाइन किए हैं। होटल के प्राइसेस में भारी वृद्धि देखने को मिल रही है। फ्लाइट्स की टिकट है वो बहुत ज़्यादा महंगी हो चुकी है और आमतौर पर जो रूम दो हज़ार रुपये में आपको अहमदाबाद में मिल जाता था वो अब आपको दस हज़ार रुपये तक में मिलेगा। होटल के कमरों की डिमांड इतनी ज़्यादा है कि ज़्यादातर होटल्स के पास बुकिंग के लिए अब कुछ ही कमरे बचे हैं, अदरवाइज फुल ऑक्यूपाइड अहमदाबाद के होटल्स हो चुके हैं। फ्लाइट की कीमतों की अगर बात करें तो महीनों पहले भी फाइनल से पहले देश के किसी भी शहर से अहमदाबाद के राउंड ट्रिप टिकटों की कीमत 200 परसेंट से 300 परसेंट का इजाफा इसमें हो चुका था। मसलन 18 नवंबर को दिल्ली से अहमदाबाद के लिए फ्लाइट टिकट की कीमत अब पंद्रह हजार रुपए से ज्यादा हो चुकी है। मैच के अंतिम चरण के टिकट जो 13 नवंबर को लाइव हुए थे वो सारे के सारे बिक चुके हैं। पिछली बार अवेलेबल सबसे सस्ती टिकट की कीमत bookmyshow पर दस हजार रुपए थी। भारत ने बुधवार को वानखेड़े स्टेडियम में रोमांचक सेमीफाइनल में न्यूजीलैंड को 70 रन से हराकर World Cup Final में जोरदार एंट्री अपनी कर ली है। वहीं दूसरी तरफ सेमीफाइनल मैच में साउथ अफ्रीका और ऑस्ट्रेलिया में भिड़ंत देखने को मिली थी, जिसमें ऑस्ट्रेलिया जीत चुकी है और अब जो फाइनल्स होना है वो भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच होना है। ऐसे में 19 नवंबर को आयोजित होने वाले इस मैच का फैंस बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं, क्योंकि ऐसा ये संयोग 20 साल के बाद देखने को मिल रहा है।